हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग। तो जैसा कि आप थंब इमेज से समझ गए होंगे, ये वीडियो है free mock test for U K P S C prelims exam, जो आपके आर ओ आर ओ आने वाले फॉर्म है और जो हमें पता चल रहा है कि शायद ए सी एफ का भी फॉर्म जो है वो आने वाला है, उससे उसके लिए आपके प्रिपरेशन के लिए बहुत अच्छी तैयारी हो सकती है। तो ये दो पार्ट में है आपका। ये जो अभी आप वीडियो देख रहे हैं इसमें पांच क्वेश्चन आपके आधुनिक भारत या मॉडर्न इंडिया से मैंने रखे हैं और बाकी के जो आपके दस क्वेश्चंस हैं एम सी क्यू टाइप, वो आपको कहाँ मिलेंगे? आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपका लिंक दे रखा है, उसका आ, आ, टेस्ट का लिंक दे रखा है। आपको उस लिंक पे क्लिक करना है और अपना फ़ोन नंबर एंटर करना है, तब आप उसको <clears throat> M C Q form में आप उसको टेस्ट को देख सकते हैं। इससे आपकी प्रिपरेशन जो है वो और अच्छी हो जाएगी। यानी कि कुल मिला के ये पंद्रह क्वेश्चन हैं जो मैंने अलग अलग जगहों से छांट रखे हैं। मोस्ट प्रॉब्ली ये क्वेश्चन जो है पंद्रह में से अगर एक दो क्वेश्चन भी आते जाएं या एक एक क्वेश्चन भी आए तो बहुत बड़ी बात। चलिए शुरुआत करते हैं। तो भूलेगा नहीं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है उस टेस्ट का, उसको आपको लिंक को क्लिक करना है, अपना फोन नंबर एंटर करना है और टेस्ट को अटेंड करना है। पहले ये पांच क्वेश्चन आप अटेंड करिएगा आधुनिक भारत से। चलिए पहला क्वेश्चन मैं आपको दिखाता हूं। तो पहला क्वेश्चन आपका ये रहा, जैसे कि आपको दिख रहा होगा आपकी स्क्रीन पर कि भारत के लिए डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्री से स्वतंत्र पॉपुलर स्टेट की अवधारणा का सुझाव इनमें से किसने दिया था? पता नहीं आप लोगों ने ये वर्ड पढ़े हैं कि नहीं पढ़े हैं। डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्री से स्वतंत्र पॉपुलर स्टेट की तरफ किसने बोला था कि हमें जाना चाहिए? ऑप्शन आपके सामने आपको दिख रहे हैं, लाला लाजपत राय हैं या राम मनोहर लोहिया हैं या सुभाष चंद्र बोस हैं या राजा राम मोहन राय है। तो आप लोग इसमें दस सेकंड लेंगे। चलिए दस सेकंड आपके खत्म होते हैं। तो ये जो सुझाव था, ये आपका सुझाव दिया था लाला लाजपत सॉरी राम मनोहर लोहिया ने। ठीक है, ये सुझाव जो था वो राम मनोहर लोहिया ने दिया था। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन को पूरा आराम से पढ़िएगा कि ब्रिटिश भारत यानी कि ब्रिटिश इंडिया में किस राजनीतिक ने उस पाकिस्तान का विरोध किया था, यानी कि वो कौन से आपके पॉलिटिशियन थे जिसने उस पाकिस्तान का विरोध किया था जिसका अर्थ मुस्लिम राज और हिंदू राज कहीं और होगा। इन चारों में से वो कौन थे? तो भाई ऐसे पाकिस्तान बना के कोई फायदा नहीं होना चाहिए या कोई फायदा नहीं है जिसमें एक मुस्लिम राज्य हो और हिंदू राज कहीं और। दस सेकंड का समय आप लोग लेंगे।
चलिए आपका टाइम यहाँ पे खत्म हुआ है और इसका जो आंसर है वो है आपका डी, खान अब्दुल गफूर खान या गफार खान, जिन्हें हम सीमांत गांधी या फ्रंटियर गांधी भी कहते हैं, जिन्हें नोबेल, जिन्हें आपका भारत रत्न भी हमने जो है वो दिया है। इनको जो है इन्होंने ये आइडिया कहा था कि भाई ऐसे पाकिस्तान का हम विरोध करते हैं जिसमें एक सेपरेट मुस्लिम राज्य हो और हिंदू राज कहीं हो। चलिए दूसरा या तीसरा क्वेश्चन आप देखेंगे, भारत छोड़ो आंदोलन के समय उत्तर प्रदेश के निम्न में से किस जिले यानी कि आपका डिस्ट्रिक्ट में समानांतर सरकार, एक पैरेलल गवर्नमेंट की स्थापना की गई थी, जब आपका क्विट इंडिया मूवमेंट नाइनटीन फोर्टी टू में शुरू किया गया था। तो आप समानांतर सरकार समझ सकते हैं, अपने आप में एक बहुत बड़ी चीज होती है। ऑप्शन आपके सामने है, दस सेकंड लेंगे आप लोग। चलिए समय समाप्त होता है। इसका जो आंसर है वो है आपका ए, यानी कि बलिया में जो है एक समानांतर सरकार या पैरेलल गवर्नमेंट की स्थापना की गई थी। चलिए चौथा क्वेश्चन दिखाता हूं मैं आपको। चौथा क्वेश्चन देखिएगा, नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी का जो जन्म स्थान है वो कौन सा है, यानी कि उनका जन्म इन चारों में से किस नगर या सिटी में हुआ था, आपको ये बताना है। दस सेकंड का समय लेंगे। चलिए उम्मीद है आप लोगों ने आंसर बिल्कुल सही लगाया होगा, वो है आपका कटक यानी कि उड़ीसा। और पांचवा और लास्ट क्वेश्चन आप बताएंगे, इंडियन नेशनल आर्मी, ये गलत छप गया, में से इनमें से किसका या किसके दिमाग की उपज है या उसकी स्थापना किसने की थी? कोई भी आपसे पूछ सकता है ये किसका आईडी था इंडियन नेशनल आर्मी या इसकी स्थापना किसने की, तो आपको बता रहे हैं इन चारों में से क्या आंसर हो सकता है। दस सेकंड का समय लेंगे आप लोग, मेरे ख्याल से बहुत आसान क्वेश्चन है, सबका सही होना चाहिए। चलिए भाई, इसका जो आंसर है कैप्टन मोहन सिंह। तो उम्मीद है कि आप लोगों ने जो अभी ये पांच क्वेश्चन किए हैं या आप लोगों को समझ में आए होंगे। और पांच में से अगर आपका स्कोर चार या फाइव आउट ऑफ फाइव है तो ये बहुत अच्छा स्कोर है। या तो आपके फाइव फोर सही हो या फाइव आउट ऑफ फाइव सही है तो आपका स्कोर बहुत अच्छा चल रहा है। अब बाकी के बचे जो आपके दस एम सी क्यू क्वेश्चन हैं, ठीक है, उसके लिए आपको इस वीडियो के लिंक में मैंने डिस्क्रिप्शन रखा है, वहां जाइए, क्लिक कीजिए, फोन नंबर एंटर कीजिए और उस दस क्वेश्चन को अटेंड कीजिए। देखिए आपके स्कोर क्या आता है।